वो कह रहा था रियल टेस्ट तो अभी इंडिया जब जाएंगे तब आएगा। वो है वर्ल्ड क्लास टीम, वो है across the format top level की जो क्रिकेट खेलती है वो टीम, तो वहां पे जाएंगे तो वो रियल टेस्ट है। अब देखें, अब इनको कोई टेस्ट के काबिल भी नहीं समझता। इतनी जलालत वाली हार जो है वो टेस्ट क्रिकेट की हिस्ट्री में आपको ढूंढने से नहीं मिलेगी। पच्चीस हजार, पच्चीस सौ टेस्ट मैचेस आप उठा के देख लें कि एक टीम 26 पे 6 आउट होने के बाद इतना स्ट्रॉन्ग कमबैक किया, इतना स्ट्रॉन्ग पहला मैच 10 विकेटों से पाकिस्तान घर में कभी भी नहीं हारा, वो काम भी वो कर गए। इनसे ना सिर्फ मैच जीते, अपने रिकॉर्ड भी उन्होंने अपनी जिंदगी में जो रिकॉर्ड नहीं कायम किए वो रिकॉर्ड भी साथ साथ ही वो कायम करते चले गए। अब वो स्टेज आई हुई है कि अब कि बेइज्जती भी शायद महसूस नहीं होती, क्योंकि इससे बढ़ के क्या काम होगा।
पाकिस्तान को बांग्लादेश ने घर में घुस के बजा दिया। मतलब इतनी गंदी शिकस्तें, इतनी गंदी हार, इतनी गंदी जलालत मैंने अपनी जिंदगी में नहीं देखी। सही मायनों में अगर किसी को बजाना कहते हैं तो आज बांग्लादेश ने पकड़ के पाकिस्तान को इनकी होम कंडीशन में पकड़ के बजा दिया है। शेमफुल।
नहीं, घर में घुस के मारेंगे, सबको मारेंगे, सबको ठोक दिया सालों ने, बंगालियों ने।
सबको
जैसे इन्होंने उधर अपना मुल्क का अपना नक्शा बदला, इधर आके तो क्रिकेट का अपने।
सारी टीम खत्म कर दे पाकिस्तान की।
ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਵਾ ਸਭ ਕੁਝ ਹੀ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਾਕੀ ਫੜਾ ਦਿੰਦੇ ਉਹ ਚੰਗਾ ਹੈ। ਉਹ ਸਾਰੀ ਦਿਹਾੜੀ ਮੈਚ ਵਾਲੇ ਇੰਜ ਅੱਖਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਉਹ 14 ਐਂਡ ਤੇ ਆ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਕੀ ਫਾਇਦਾ?
हार गया भाई।
वो एक शेर है ना कि वक्त करता है परवरिश बरसों, हादसा एकदम नहीं होता। तो ये हाल है जनाब पाकिस्तान की क्रिकेट का। बांग्लादेश ने वाइट वॉश कर दिया है, बंगला वॉश कर दिया है। अभी अभी मैच खत्म हुआ है। आपने अतहर अली खान की आवाज में करंट देखा, बिजली देखी। अभी एक लम्हा पहले वो जो दूसरे कमेंटेटर है उन्होंने पूछा अतहर अली खान से कि हाँ जी कहाँ पे रेट करते हैं कि आप इस, अ, सीरीज विक्ट्री को, तो उसने कहा कि right at top, right at top, क्योंकि अतहर अली खान की पूरी जिंदगी गुजर गई कमेंट्री करते करते, और पाकिस्तान भी कई बार आए, कई बार पाकिस्तान वहां पे गई, लेकिन उसने अपनी नजरों के सामने देखा कि पाकिस्तान के फास्ट बॉलर कैसे बांग्लादेश की विकेटें लेते थे। बिल्कुल उसी तरीके से बांग्लादेश के फास्ट बॉलर्स ने पाकिस्तान की कैसे विकेटें उखाड़ी, और फिर जब वो बॉलिंग करने आए तो उन्होंने जिस तरीके से पाकिस्तान का तहस नहस किया, ये उसने अपनी नजरों से देखा है। वो कह रहा है राइट एट द टॉप, लेकिन शायद कि कोई बहुत खुश होने वाली बात नहीं है, क्योंकि इस टीम को तो अब कोई भी आके पेलेगा, कोई भी आके इनको फेंट के जाएगा।
और बीच में अभी आधा घंटा पहले जब वो कमेंट्री कर रहा था, वो कह रहा था रियल टेस्ट तो अभी इंडिया जब जाएंगे तब आएगा। वो है वर्ल्ड क्लास टीम, वो है across the format top level की जो क्रिकेट खेलती है वो टीम, तो वहां पे जाएंगे तो वो रियल टेस्ट है। अब देखें, अब इनको कोई टेस्ट के काबिल भी नहीं समझता कि हाँ जी हम जाके वहां पे खेल के आएंगे। उसने कहा जो मैच जीता है वो न्यूजीलैंड वाला मैं ज्यादा रेट हाई करूंगा, ओवरसीज विक्ट्री, और जो सीरीज विन है वो मैं ये पाकिस्तान वाली रेट करूंगा। एक जमाना था पाकिस्तान की टीम अच्छी थी, वो कहानी खत्म हो गई, लेकिन बीच में उसने कह दिया कि हाँ जी रियल टेस्ट अभी जो इनका ना रियल टेस्ट, जो कि हम कह रहे थे कि पाकिस्तान का रियल टेस्ट तब होगा कि जब इंग्लैंड की टीम पाकिस्तान आएगी, that would be the litmus test, that would be the real test. Bangladesh को तो ये किसी ना किसी तरीके से संभाल ही लेंगे। अब वो बांग्लादेश ये सीरीज में व्हाइट वॉश करके इनके मुंह पे कालक मल के, और अतहर अली खान जिसको जाहिर है कि हर बंदे को खुशी होती जब उसकी टीम अच्छा करे, वो कह रहे हैं कि जी ये पाकिस्तान की सीरीज तो चलो ठीक है जीत ली, अच्छी है, लेकिन रियल टेस्ट जो हमारा होगा वो जब हम वर्ल्ड क्लास टीम के साथ खेलने के लिए इसी महीने इंडिया जाएंगे तो वहां पे इनका रियल टेस्ट होगा। कैसे मतलब हालात बदल गए, जज्बात बदल गए एकदम से। हम क्या सोच रहे थे और बीच में दूसरी टीम क्या सोच रही है, और उस टीम ने जिस तरह की परफॉर्मेंस दिखाई है वो कह रहे हैं नहीं इनको हरा दिया, चलो ठीक है अच्छी बात है, पहली दफा हरा दिया, लेकिन रियल जो टेस्ट हमारा होगा वो टेस्ट हमारा तब होगा कि जब हम इंडिया जाके खेलेंगे और वहां उनकी जो वर्ल्ड क्लास बॉलिंग अटैक है, बैटिंग है, उनके खिलाफ जब ये परफॉर्मेंस करेंगे तो फिर हम देखेंगे कि हमें कितनी इंप्रूवमेंट आई है क्या नहीं आई। ये हालात है। कितने पच्चीस हजार, पच्चीस सौ टेस्ट मैचेस हो गए हैं, डेढ़ सौ पौने जितने भी साल हिस्ट्री है टेस्ट क्रिकेट की, उसमें इतनी थर्ड क्लास परफॉर्मेंस के 26 के 6 के बाद कोई टीम जाके मैच जीत जाए क्वाइट कंफर्टेबली 6 विकेटों से, ऐसा कभी नहीं हुआ, ऐसा कभी नहीं हुआ कि जो इनके साथ हुआ। इतनी जलालत वाली हार जो है वो टेस्ट क्रिकेट की हिस्ट्री में आपको ढूंढने से नहीं मिलेगी। पच्चीस हजार पच्चीस सौ टेस्ट मैचेस आप उठा के देख लें कि एक टीम 26 पे 6 आउट होने के बाद इतना स्ट्रांग कमबैक किया, इतना स्ट्रांग कि इनको बिल्कुल लपेटे में ऐसा लिया कि इनकी चीखें निकल गई हैं, इनकी सांसें नहीं निकल रही। तो बांग्लादेश ने यह कमाल किया, इस पूरी सीरीज में बांग्लादेश ने यही काम किया। वो इनको चपेड़ों पे चपेड़े मारते रहे हैं और ये चपेड़े खाते रहे हैं, कोई काउंटर पंच इनसे निकला ही नहीं है। रिकॉर्ड पे रिकॉर्ड, रिकॉर्ड पे रिकॉर्ड, एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा। बांग्लादेश ने इस पूरी सीरीज में इतने रिकॉर्ड तोड़े हैं कि जो उन्होंने जब से वो शायद टेस्ट क्रिकेट खेलने उन्होंने ये काम नहीं किया। सबसे बड़ा तो यही है, 26 पे 6 आउट होने के बाद वो आके इनसे 6 विकेटों से मैच जीत के जा रहे हैं। सबसे बड़ा रिकॉर्ड तो यही है।
है कि नहीं? पांच सौ पैंसठ इनके खिलाफ वो कर गए हैं for the very first time जब से वो पाकिस्तान के खिलाफ टेस्ट क्रिकेट खेल रहे हैं। पांच सौ पैंसठ हाईएस्ट इंडिविजुअल एक इनिंग के रन्स उन्होंने आज तक कभी भी नहीं किए, वो काम वो कर गए। पहला मैच दस विकेटों से पाकिस्तान घर में कभी भी नहीं हारा, वो काम भी वो कर गए। इनसे ना सिर्फ मैच जीते, अपने रिकॉर्ड भी उन्होंने अपनी जिंदगी में जो रिकॉर्ड नहीं कायम किए वो रिकॉर्ड भी साथ साथ ही वो कायम करते चले गए हैं। पांच सौ पैंसठ रन, दस विकेटों की हार, व्हाइट वॉश जैसी जलालत, छब्बीस पे छह आउट होने के बाद वो वर्ल्ड रिकॉर्ड जो पार्टनरशिप भी इन्होंने बनवाई है लिटन दास और मेहदी हसन मिराज के, के ने जो बनाई है, वर्ल्ड रिकॉर्ड परफॉर्मेंस उनकी आई है। रिकॉर्ड पे रिकॉर्ड, बेइज्जती पे बेइज्जती, बेइज्जती पे बेइज्जती। अब वो स्टेज आई हुई है कि अब कि बेइज्जती भी शायद महसूस नहीं होती, क्योंकि इससे बढ़ के क्या काम होगा।
पाकिस्तान को बांग्लादेश ने घर में घुस के बजा दिया। मतलब इतनी गंदी शिकस्तें, इतनी गंदी हार, इतनी गंदी जलालत मैंने अपनी जिंदगी में नहीं देखी कि पाकिस्तान क्रिकेट इतनी गंदी क्रिकेट भी खेलता है। मतलब बांग्लादेश ने घर में घुस के अपनी होम कंडीशन में घुस के घंटों बजा दिया इनका पकड़ के, और ये हंस रहे हैं, और ये हंस रहे हैं अभी भी। मतलब बांग्लादेश ने घर में घुस के मारा और इनको अभी भी कोई परवाह नहीं है भाई, वो हंस रहे हैं। मतलब आप अंदाजा लगा लो, ये टीम पिछले दो सालों से जलील हो रही है, ये टीम पिछले इतने महीनों से जलील हो रही है, लेकिन इस टीम को कोई पूछने वाला नहीं है। और मुकाबला ये अपना इंडिया से करते हैं, मतलब बजा दिया पकड़ के आज सही मायनों में, सही मायनों में अगर किसी को बजाना कहते हैं तो आज बांग्लादेश ने पकड़ के पाकिस्तान को इनकी होम कंडीशन में पकड़ के बजा दिया है। शेमफुल।
घर के बंदे ने मरवाया है। मुश्ताक है इस वक्त किसका कोच है भाई? बांग्लादेश का कोच।
बांग्लादेश का।
ठुकाई लगवा दी है पकड़ के। आप उस बंदे की इज्जत नहीं करते यार, उसको आप कोच रखने को नहीं राजी, आप यूसुफ को बैटिंग कोच रखने पे नहीं राजी, आप यूनस को आप नहीं रखने पे राजी। क्या करें ये वहाब का क्या काम है वहाब का? और यार वहाब जाके आपके घर के बाहर ना, मैं आपका घर देखा, दही भल्ले की रेडी लगी हुई, काफ़ी अच्छा स्टॉल है, खा के सो जाएं यार। पाकिस्तान क्रिकेट का बेड़ा गर्क करें, खुदा का खौफ है
पाकिस्तान की बैटिंग के फ्लॉप होने का क्या रीजन नजर आ रहा है? इतनी बैटिंग बांग्लादेश की बॉलिंग के आगे तो हम हाथ छोड़ के बैठ के भाई हमसे नहीं खेला जा रहा।
यार। ये पिचों का बड़ा कसूर है, क्या बनाई है इन्होंने पीछे, इनको शर्म आनी चाहिए। ग्राउंड
इसी पिच के ऊपर भी तो बंगाली प्लेयर भी खेल रहे हैं ना, इसी पिच के ऊपर उन्होंने सौ भी मारा है।
भाई सौ मारा है ना, देखें पिच का काफ़ी ज़्यादा रोल होता है। पहले इन्होंने देखो कोई स्पिनर नहीं खिलाया पहले मैच में, इन्होंने चारों सीमर खिला दिए। यार अंधे हो यार, आपको सारी आप आपका काम क्या है? क्रिकेट खेलना, क्रिकेट को फॉलो करना, क्रिकेट पे आपका सारा। हम अपने टैक्स पेड से आपको पैंतालीस पैंतालीस लाख, चालीस चालीस लाख पर मंथ पे कर रहे हैं, और हम क्या मांगते हैं? सिर्फ एक जीत। हमने कभी पूछा है कि यार आप इतना पैसा किधर लेंगे? आप लाइफ स्टाइल से जी रहे हैं, हमारे बच्चों के टैक्स पेड के पैसे आ रहे हैं तो आप आ रहे हैं। ये चेयरमैन पीसीबी घर से नहीं देता, किसी के बाप का पैसा नहीं है, पाकिस्तानी कौम का पैसा है, और जीत के लिए हम देते हैं आपको पैसा।
अपने बच्चों का पेट काट के हमारे टैक्सों में, बिलों में, हर चीज़ में हम आपको टैक्स देते हैं और आपको शर्म नहीं आती। इनको तो चाहिए डूब मरना यार पाकिस्तानी प्लेयरों को, इनका काम ही नहीं क्रिकेट खेलना। ये जितनी भी पंद्रह रुकनी टीम है उड़ा देनी चाहिए सबको, सब साइड नया लेके आए, हारेंगे दो तीन साल हारेंगे, हमें पता तो चल जाएगा यार।
लोग कहते हैं कि हम लोगों ने न्यूजीलैंड का मुकाबला करना है, इंग्लैंड का करना है, इंडिया का करना है, ऑस्ट्रेलिया का करना है। बांग्लादेश के साथ हमारा ये हाल है, तो हम लोगों ने नंबर वन रैंक्ड है वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के अंदर, हम लोगों ने क्या हाल होगा हमारा।
हाँ जी शर्माई ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ? हाँ जी शर्माई, ਹਾਰ ਗਈ ਟੀਮ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ, ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ। हाँ।